धरती कहे पुकार के, बीज बिछा ले प्यार के, मौसम बीता जाए, मौसम बीता जाए। Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। वीरा ने तिल्ली की अच्छी तरह देखभाल की और अब फसल के कटने का समय आ गया है। उसके मन में बहुत से सवाल है। क्या वो तिल्ली की अच्छे से देखभाल करने में सफल रहा? क्या तिल्ली एक अच्छा प्याज बन पाएगा? और समय आने पर क्या वो तिल्ली को बेच सकेगा? चलिए वीरा और उसके प्याज के पौधे की दिल छू लेने वाली कहानी में इन सवालों के जवाब ढूंढते हैं। और हाँ बच्चों, कहानी के अंत में आपके लिए भी एक छोटा सा सवाल जरूर रहेगा। कहानी का शीर्षक है वीरा और तिल्ली। Original story Vira और तिल्ली बाय Pratham Books. कहानी का लेखन Meenu Thomas, चित्रांकन David Yambem, हिंदी में अनुवाद Mohammad Wasif. कहानी का वाचन Asawari Doshi. वीरा जब सोकर उठा तो खुशी से उसके पांव जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। आज उसे अपनी आई और बाबा के साथ खेत में प्याज की फसल काटने जाना था। वो फिर से तिल्ली से मिलने को लेकर रोमांचित था। कुछ महीने पहले वीरा ने खेत में प्याज के पौधे लगाने में मदद की थी। तभी पहली बार उसकी मुलाकात तिल्ली से हुई थी। किसी ने भी तिल्ली पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया था। तिल्ली बाकी पौधों की तरह बड़ा नहीं हुआ था, लेकिन वीरा को उससे बहुत उम्मीद थी। उसे लगता था कि अगर इसकी देखभाल ठीक से की जाए तो तिल्ली भी एक अच्छे प्याज के रूप में विकसित हो सकता है। पानी का छिड़काव अगर तिल्ली तक नहीं पहुंचता तो वीरा खुद उसको पानी देता। यहां तक कि टिड्डियों से उसे बचाने के लिए वो खुद उन्हें खेत से बाहर निकालता। टेम्पो के रुकते ही वीरा भागकर प्याज के खेत में गया और तिल्ली को ढूंढने लगा और आखिर उसे वो सफेद कंकड़ दिख ही गया जो उसने तिल्ली के पास रखा था। तिल्ली धूप में चमचमा रहा था। उसकी कुछ पत्तियां पीली होकर गिर गई थी। आई ने उससे कहा कि ये तो अच्छा संकेत है। इसका मतलब है कि प्याज पूरी तरह से तैयार है और अब इसकी खुदाई की जानी चाहिए। सब लोग प्याज खोदने लगे। घंटों की मशक्कत के बाद सभी प्याज बाहर निकाल लिए गए। अब केवल एक ही पौधा बचा था। आई ने खुदाई के लिए वीरा की तिल्ली की तरफ इशारा किया।
वीरा के दिमाग में बहुत सी बातें चल रही थी। क्या होगा अगर तिल्ली के नीचे प्याज नहीं बनी होगी तो? क्या अब तिल्ली का पौधा उसे छोड़ना होगा? ये सोचते हुए वीरा ठहरा और फिर आई से लिपट गया। आई ने वीरा का हाथ पकड़ा और तिल्ली के पास ले आई। वो मिट्टी को हटाने लगी। वीरा ने भी साथ देते हुए खुदाई शुरू कर दी। उसने प्याज को बाहर निकाला और उससे लगी मिट्टी साफ की। वो मुस्कुरा रहा था। तिल्ली! एक गोल, चमकदार और बैंगनी रंग का प्याज बन गया था। वीरा को बड़ा गर्व हुआ। उसने तिल्ली को अपने सीने से लगा लिया। उसने देखा कि लोग अपने पैरों के बीच में दराती पकड़े हुए पत्तियों को प्याज से अलग कर रहे थे। वीरा ने खुद तिल्ली की पत्तियां काटी, जो तिल्ली के सिर पर बालों के गुच्छे की तरह लग रही थी। बाबा ने बड़े बड़े तिरपाल बिछाए, जिस पर प्याज को पांच दिनों तक सूखने के लिए फैला दिया गया। वीरा, क्या तुम पांच दिन के लिए तिल्ली को घर ले जाना चाहते हो? बाबा ने पूछा। वीरा ने खुशी से झूम कर कहा, हाँ। उस रात खाने के समय आई और बाबा बातें कर रहे थे कि इस साल उपज कितनी अच्छी रही। आई ने कहा, मंडी में प्याज ले जाने के लिए हमें एक बड़ा टेम्पो लेना पड़ सकता है। तिल्ली के जाने के बारे में सोचकर वीरा बेचैन था। उसने खाना भी ठीक से नहीं खाया। अगले कुछ दिनों तक वीरा तिल्ली को देखने के लिए कमरे में जाता रहता। वो इसको निहारे बिना नहीं रह पाता था। आई बाबा, क्या तिल्ली को बाजार में ना बेचकर मैं अपने साथ रख सकता हूँ? वीरा ने रोते हुए पूछा। वीरा, तुम कितने दिनों तक इसको अपने पास रख सकोगे? तिल्ली कुछ दिनों के बाद खराब होना शुरू हो जाएगा, बाबा ने बताया। फिर तो तिल्ली को भी बाकी प्याज के साथ बेचना ही बेहतर रहेगा, वीरा ने रोते हुए ही कहा। बिल्कुल सही कहा तुमने वीरा। इस तरह से तिल्ली किसी के खाने का बेहतरीन जायका बन सकेगा, आई ने समझाया। वीरा मन ही मन सोचकर मुस्कुरा रहा था कि तिल्ली को कोई बड़ी शेफ खरीदकर कोई नई डिश बनाएगी। अगली सुबह प्याज को बोरियों में भरकर ट्रक में लाद दिया गया। वीरा तिल्ली को हाथ में लेकर बोरियों के बीच में बैठ गया।
मंडी के दरवाजे पर पहुंचकर बाबा ने आवाज लगाई, 120 कुंटल नासिक लाल प्याज। अरे हाँ, आपको पता ही है मंडी का नाम क्या है? कृषि उत्पन्न बाजार समिति, लासलगांव, जिला नासिक। हम्म, महाराष्ट्र में ही तो है। गेट पर मौजूद आदमी ने इसकी जानकारी कंप्यूटर में दर्ज कर इसकी रसीद बाबा को दे दी। बाबा ने कुछ प्याज दिखाने के लिए बाहर निकालकर रख दिए। कई व्यापारी प्याज की गुणवत्ता परखने के लिए आए। प्याज सबसे ज्यादा बोली लगाने वाले एक व्यापारी को बेच दी गई। बाबा के चेहरे पर खुशी थी। सारी बोरियां तौलने के बाद उस व्यापारी के ट्रक में लाद दी गई। बाबा ने वीरा की तरफ देखा। वीरा मुस्कुराया और तिल्ली को आखिरी बोरी पर रख आया। क्या आप जानते हैं, नासिक लाल प्याज नासिक में उगाई जाने वाली प्याज की एक किस्म है। मंडी एक थोक बाजार होती है जहां बड़ी मात्रा में उपज बेची जाती है। नासिक की लासलगांव मंडी भारत की सबसे बड़ी थोक प्याज मंडी है। व्यापारी मंडी में थोक मात्रा में उपज खरीदते हैं और उसे कम मात्रा में दुकानदारों को बेचते हैं, जो इसे आप और हम तक पहुंचाते हैं। हाँ हाँ, मुझे याद है। अब बारी है आज के सवाल की। तो आज का सवाल ये है, क्या आपने कभी कोई सब्जी या फल उगाया है? उगाया होगा तो कौन सा? मुझे उसका नाम ज़रूर Email पर लिख भेजिए। Email है contact.booksthatspeak@gmail.com। तो कैसी लगी ये वीरा और तिल्ली की प्यारी सी कहानी? तो ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Booksthatspeak इस channel पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।